Gangster love next episode. Hari को vani की कोई बात समझ नहीं आई थी, पर vani का अपने पापा का जिक्र करना Hari के दिमाग को गर्म कर चुका था। Hari ने बेदर्दी से vani का हाथ पकड़ते हुए कहा, मुझे असलियत दिखाने की ज़रूरत नहीं है। जो हूँ जैसा हूँ तुम्हारे सामने हूँ, तुम्हारे साथ हूँ। ये कहते हुए Hari ने अब vani को उसकी बाजुओं से थाम लिया और अपने करीब करते हुए कहा, पर तुम, तुम क्या हो ये मुझे समझ नहीं आ रहा है vani, पर कुछ कुछ समझ चुका हूँ तुम्हें भी और जान भी गया हूँ कि तुम बदला ले रही हो। आखिर तुम्हें ज़बरदस्ती अपनी दुल्हन बनाया तो मेरी मोहब्बत का मजाक बनाकर मुझे तड़पाना चाहती हो। मुझे तड़पाना इससे अच्छा क्या ही हो सकता है तुम्हारे लिए। vani ने Hari की बात सुन उस पर भड़कते हुए कहा, मैं जैसी भी हूँ पर आपकी तरह एक घटिया इंसान नहीं हूँ। Hari ने vani को झटके से छोड़ दिया और फिर पीछे हटते हुए कहा, हाँ हूँ मैं घटिया, बहुत घटिया हूँ मैं। ये कहते हुए Hari एक बार फिर vani के करीब आया और उसे vani को बेरहमी से उसके कंधों से पकड़ते हुए कहा, और जानती हो कि तुम इस घटिया इंसान से पीछा कभी नहीं छुड़ा पाओगी, तभी तो एक बार ही नहीं सोचा मेरे बारे में और कर दिया तुमने डिवोर्स पेपर पर साइन। तुम्हें तो लगा कि मैं मर चुका हूँ। vani ने गुस्से भरे Hari की बात सुन तो कहीं ना कहीं उसे अंदाज़ा हो गया था कि इतने दिनों से Hari की नाराज़गी का कारण भी वो समझ गई थी। वहीं Hari ने अभी भी गुस्से में भरते हुए vani से कहा, मेरे लिए तो सच्ची मोहब्बत का दूसरा नाम ही शादी है और मैं बस यही सोच तुम्हें पूरे हक से पाकर अपनी मोहब्बत को पाना चाहता था, पर गलत था मैं vani, मैं गलत था, तुमने मुझे गलत साबित कर दिया। vani Hari के मुंह से अपना नाम सुन उसे देखने लगी। आज पहली बार Hari ने उसे अपने नाम से पुकारा था, पर Hari वो तो इस समय आग की तरह जल रहा था, मानो इतने दिनों की खामोशी जो इन दोनों के बीच थी वो आज खुलकर बाहर निकल रही थी। Hari ने अपनी लाल हो चुकी आंखों से vani को देखते हुए पत-, कहा, मुझे पता है कि तुम मेरे साथ कहीं कभी भी खुश नहीं रहोगी, क्योंकि मैं तुम्हें तुम्हारे पापा की तरह शरीफ नहीं हूँ और ना ही कभी बन सकता हूँ।
सारे गलत काम करता हूँ मैं, और तुम्हें तो एक शरीफ पति चाहिए होगा ना, जो कि मैं नहीं हूँ। इसलिए मैंने भी सोच लिया है कि तुम अब इस रिश्ते से आज़ाद करना होगा मुझे। खासकर तुम्हारे लिए गलत था मैं जो ये सोचने लगा था कि तुम मेरी मोहब्बत को समझने लगोगी। गलत था पर मैं जो ये जानकर भी तुम्हें अपने साथ लाया कि तुम तो मुझे डाइवोर्स देना चाहती हो। Hari की बात सुन vani की आँखों में से आँसू झलक आए और उसने Hari से कहा, आप आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? तो Hari ने उसे छोड़ते हुए कहा, तुम्हारी सच्चाई बता रहा हूँ vani, गुस्सा तुम पर भी नहीं, मुझे खुद पर आ रहा है कि आखिर क्यों मैंने तुमसे मोहब्बत की, पर मैं अब और नहीं, कुछ भी नहीं करूँगा, तुम्हें नहीं तड़पाऊँगा और तुम अब और तकलीफ़ नहीं दूंगा तुम्हें। कह दो अपने पापा से कि तैयार हूँ मैं साइन करने के लिए डिवोर्स पेपर। ये सब कहते हुए Hari अब जल्दी से बाहर निकल गया, क्योंकि जो कुछ भी उसने कहा था वो सब उसके लिए कहना बहुत ही मुश्किल था। आज उसकी आंखें भर आई थीं और जैसे ही वो किचन से बाहर निकला उसके आंसू उसकी आंखों से बह निकले। वहीं किचन में vani बेसुध बेसुध होकर नीचे गिर पड़ी और उसके साथ ही उसके हाथ से सजी हुई पूजा की थाली भी नीचे गिर गई। आज उसका पहला करवा चौथ का व्रत था। जो कुछ भी अभी उन दोनों के बीच हुआ था तो शायद ही Hari को उनके व्रत रखने से कोई भी फ़र्क पड़ने वाला था। vani ने रोते हुए कहा, एक बार भी जानने की कोशिश नहीं की कि मैंने वो डिवोर्स पेपर क्यों साइन किए। मुझे तकलीफ़ नहीं देना चाहते, पर सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देकर चले गए आप मुझे। vani अब अपने सामने फैली सिंदूर और उल्टी पड़ी पूजा की थाली को देख और अधिक रोने लगी। वो रो ही रही थी कि तभी उसका फ़ोन बजा। फ़ोन उसकी मम्मी का था। वो अपनी आवाज़ को संभालते हुए उसने कहा, हेलो मम्मी। तो vani की मम्मी ने कहा, vani मेरी बच्ची, क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? vani को अपनी मम्मी की आवाज़ सुन होश आया तो उसने जल्दी से अपने आप को संभालते हुए कहा, हाँ हाँ मम्मी, मुझे करवा चौथ की पूजा नहीं आती तो बस इसलिए रोना आ गया। तो vani की मम्मी ने उसकी बात सुन उसे डांटते हुए कहा, क्या तुम पागल हो, डरा दिया था तुमने मुझे।
वहीं बानी कुछ और बातें करके अपने आप को संभालती है और काम में लग जाती है। कुछ समय बाद वो हिचक कर Hari को कॉल करती है। Hari का आज प्लान कुछ और ही था और इसके लिए आज उसका मूड बहुत ख़राब हो चुका था। तो वो ख़राब मूड के साथ रघु और शिवा के पास पहुंचा ही था कि उसका फ़ोन बजने लगा। कॉल vani का था। उसके कॉल पिक करते हुए पूछा Hari ने, क्या हुआ, इतनी जल्दी अपने पापा को बुला लिया? पर मैं आज नहीं आ पाऊँगा, उन्हें कल आने को बोलो और फिर तुम जा सकती हो। vani ने उसकी बात सुनी तो दुखी होते हुए कहा, नहीं वो मुझे कुछ कहना था, आप घर आ जाइए। Hari ने उसकी बात सुन चेहरे पर बिना किसी भाव के कहा, उसे मना करते हुए कहा, नहीं आज मैं नहीं आ सकता, जो कहना है फ़ोन पर कहो। vani उसकी बात सुन खुद को शांत करके कहती है। Hari ने अब उस पर भड़कते हुए कहा, चुप क्यों हो, क्या कहना चाहती हो, बोलो मुझे अभी। Hari vani के बोलने का इंतज़ार करने लगा। वो इस समय बहुत डरा हुआ था। गुस्से में वो पता नहीं vani को क्या क्या बोलकर आ गया था, पर सच तो ये था कि उसे डर था कहीं उसकी कही बातों से अब vani उसे छोड़कर ना चली जाए, और अगर चली गई तो वो क्या करेगा। वो उसे खुद से दूर करने का कभी सोच भी नहीं सकता। वो अब उसकी ज़िंदगी थी, उसके जीने की वजह थी, वही तो थी जिसकी खातिर वो एक बार फिर जीना चाहता था। Hari vani की आवाज़ सुनने का इंतज़ार कर रहा था कि तभी vani ने फ़ोन काट दिया। Hari ने अब फ़ोन अपने कान से हटा फ़ोन को घूरा तो vani ने कॉल काट दिया था। उसे कॉल बैक करना चाहा कि तभी Hari कि तभी रघु ने एक लड़के को लाकर Hari के सामने खड़ा करते हुए कहा। तो हेलो एवरीवन, I hope आपको ये वाला एपिसोड काफ़ी ज़्यादा पसंद आया हो और आने वाले बाकी एपिसोड भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। अगर आपको ये स्टोरी पसंद आ रही हो और Hari और vani की लव स्टोरी पसंद आ रही हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इस स्टोरी में एक बहुत बड़ा सस्पेंस आने वाला है आगे नेक्स्ट एपिसोड में, तो बने रहिए इस स्टोरी में।